बेस्ट कैंडिडेट को कैसे हायर करें, वही व्यक्ति आगे बढ़ने की संभावना में होते हैं जो अपनी गलतियों को सीखते नहीं और दोबारा दोहराते हैं। जब आप हायर करते हैं तो उसकी एबिलिटी, उसके टेक्निकल क्वालिफिकेशन के आधार पर हायर करते हैं, लेकिन और सबसे बेहतर रिज्यूमे उन व्यक्तियों का होता है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है stainless steel modular kitchen, bathroom vanity and wardrobes की, जिसके पूरे इंडिया में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई टॉप hiring मिस्टेक्स क्या होती हैं, जब आप किसी कर्मचारी को हायर करते हैं तो आपसे क्या-क्या गलतियां हो जाती हैं। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके हमसे कहा कि सर ये बताओ कि अगर किसी को हायर करना हो तो राइट स्ट्रेटेजी क्या होगी, सही तरीका क्या होगा, ताकि हम बेहतरीन टीम बिल्डअप कर पाएं और बहुत बेहतरीन टीम वो रिजल्ट प्रोड्यूस करे जो रिजल्ट्स हम हासिल करना चाहते हैं, मतलब हमारी कंपनी के लक्ष्यों को पूरा करे। दोस्तों ध्यान रखिए, कई बार एक समस्या देखी गई है कि एम्प्लॉय कहता है कंपनी बेस्ट नहीं है और कंपनी कहती है एम्प्लॉय बेस्ट नहीं है। लेकिन ये प्रॉब्लम क्या है? इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये है कि जब दोनों की hiring, दोनों का ज्वाइंट वेंचर ठीक तरीके से होगा, सही व्यक्ति सही कंपनी में सही समय पर पहुंचेगा तो सही तरीके से वो काम करेगा, और जितना बेहतर वो काम करेगा उतना बेहतर रिजल्ट अचीव होगा, जितना बेहतर रिजल्ट अचीव होगा उतना ज्यादा बेहतर तरीके से कंपनी ग्रो करेगी। तो हमने हमारी कंपनी में किसी व्यक्ति को हायर करते समय क्या पैरामीटर बनाए और क्या स्ट्रेटेजी फॉलो की, आज उसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। Hiring strategy, how to hire best candidate. Best candidate को कैसे हायर करें? ध्यान रखिए, बेस्ट कैंडिडेट को हायर करना है ना, तो आपको वो प्रश्न पूछने होंगे जिससे हम ये समझ पाए कि वो व्यक्ति हमारी कंपनी या हमारी संस्था के लिए बेस्ट है या नहीं। तो सबसे पहला प्रश्न होना चाहिए, what do you know about our organisation? आप हमारी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्या जानते हैं? ध्यान रखिए, एक सजग कर्मचारी जब किसी इंटरव्यू के लिए जाता है ना, कैंडिडेट जब किसी इंटरव्यू के लिए जाता है तो वो हमेशा उस कंपनी के बारे में स्टडी करता है। एक वो व्यक्ति जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कंपनी ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, मुझे तो जाना है, इंटरव्यू देना है और काम पर लग जाना है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कंपनी का विजन क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं, कंपनी के सर्विसेज क्या है, ब्रांड क्या है, कंपनी का मालिक कौन है। लेकिन जो कर्मचारी इन बातों का ध्यान रखता है तो समझ लीजिए उसने आपकी कंपनी के बारे में स्टडी की है और वो आपकी कंपनी के बारे में बेहतर तरीके से आपको बताएगा। समझ लीजिए वो व्यक्ति आपकी कंपनी के लिए एक राइट पर्सन हो सकता है, क्योंकि वो इतना सजग तो है कि जिस कंपनी में मैं काम करने जा रहा हूं उसके बारे में मैं स्टडी कर लूं। अगर वो व्यक्ति आपके बारे में स्टडी करके आया है तो समझ लीजिए वो व्यक्ति आपकी कंपनी में काम करने के लिए इंटरेस्टेड है, इसीलिए वो वहां पर आए हैं। दूसरा जो प्रश्न होना चाहिए, what role you are trying to play in your career. एक प्रश्न व्यक्ति से जरूर पूछना चाहिए कि आप अपनी लाइफ में, अपने करियर में किस तरह का रोल प्ले करना चाहते हैं। देखिए दोस्तों, कुछ लोग अपनी लाइफ में जिस तरह का रोल प्ले करना चाहते हैं उसी तरह की जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन कुछ लोग मजबूरीवश, किसी कारणवश किसी भी जॉब में लगने के लिए तैयार हो जाते हैं। जैसे उनका जो लाइफ में रोल प्ले करने का मन है वो तो इवेंट मैनेजमेंट में करने का है, लेकिन काम वो टेलीकॉलिंग का कर रहे हैं, या वो करना डिजिटल मार्केटिंग चाहते हैं लेकिन काम वो इवेंट मैनेजमेंट का कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि वो व्यक्ति काम के हिसाब से जॉब नहीं ढूंढ रहा, वो जॉब के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर लेगा और ऐसा व्यक्ति कभी भी बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी हॉबी नहीं है, पैशन नहीं है या उसका थॉट प्रोसेस नहीं है। इसीलिए आपको ऐसे व्यक्ति को हायर नहीं करना। और जो व्यक्ति जिस पोस्ट के लिए आया उसी तरह का उसका करियर अपॉर्चुनिटी उसको लगती है, लगता है कि मैं इसी तरह का रोल प्ले करना चाहता हूं, तो समझ लीजिए वो कैंडिडेट आपकी कंपनी के लिए बेहतर कैंडिडेट हो सकता है। अगला प्रश्न जो आपको पूछना है, what are your top three core skills and why you think these are your top skills. उस व्यक्ति से ये पूछें कि आपके अंदर कौन-कौन सी बेहतरीन तीन स्किल्स हैं और वो अपनी तीनों स्किल्स को एलोबरेट करे। और इससे ये जरूर पूछें कि आपको क्यों लगता है कि यही सबसे टॉप मोस्ट थ्री स्किल्स हैं आपके अंदर। बहुत सारे लोग टेक्निकल काम करते हैं, जैसे कुछ लोग डिजिटल मार्केटिंग में काम करते हैं, मतलब आपकी कंपनी के डिजिटल मार्केटिंग टीम का टीम को हैंडल करते हैं या टीम में वर्क करते हैं, तो वो उन्हीं टॉप स्किल्स के बारे में बात करेंगे, है ना। जो मैन्युफैक्चरिंग फील्ड में वो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड बात करेंगे, जो लोग फाइनेंस में अकाउंट्स में वो उससे रिलेटेड टॉप स्किल्स की बात करेंगे। अगर वो व्यक्ति उस जॉब प्रोफाइल के लिए वही टॉप स्किल्स बता रहा है जो आपको रिक्वायर्ड हैं, तो समझ लीजिए वो आपकी कंपनी के लिए बेहतर एम्प्लॉय हो सकता है। और उस व्यक्ति को लगता है कि वही टॉप स्किल्स हैं और उन्हीं के लिए उसने अप्लाई किया है, तो उससे बेस्ट कैंडिडेट आपकी कंपनी के लिए कोई और नहीं हो सकता। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, what are your biggest achievement so far. अभी तक आपने जहां भी काम किया है ना, वहां पर आपकी टॉप मोस्ट बिगेस्ट अचीवमेंट्स क्या रही हैं। और एक कर्मचारी ने अपनी लाइफ में जो भी अचीवमेंट की होती है ना किसी भी कंपनी में, वो उन अचीवमेंट्स को खुल के बताता है और कई बार बड़ा चढ़ा के बताता है। तो समझ लीजिए एक पैरामीटर भी सेट हो जाता है कि हमारी कंपनी में भी कम से कम इतनी अचीवमेंट तो आपको करनी पड़ेगी। कहीं ना कहीं जब बड़ा चढ़ा के बताता है तो वो अपने ही जाल में खुद फंस जाता है, जिसकी वजह से उसको वो अचीवमेंट शो करनी पड़ती है, वो एबिलिटी शो करनी पड़ती है जो उसने अपने इंटरव्यू पर बताई है। और यदि शो नहीं कर पाएगा तो वो फायर हो जाएगा। इसीलिए ये प्रश्न जरूर पूछें। उसके बाद what is the biggest setback of your life in past. आपकी लाइफ में पास्ट में ना सबसे बड़े सेटबैक क्या थे, एक तो ये जरूर पूछें। And what you learn from it, आपने उससे क्या सीखा। दोस्तों हर एक व्यक्ति के जीवन में ना कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं जरूर होती हैं जिससे उसको परेशानी होती है, या लाइफ का एक सैड या डार्क पार्ट होता है जिसको कई बार वो बताना नहीं चाहता। अगर वो सैड पार्ट है और वो आपके साथ शेयर कर रहा है या किसी तरह का इंसिडेंट है, चाहे वो फैमिली बेस्ड हो, सोशल बेस्ड हो, पर्सनल बेस्ड हो, ऑफिस बेस्ड हो, वो इंसिडेंट जब अगर आपके साथ शेयर कर रहा है तो आप उससे ज़रूर पूछें कि आपने इससे अपने जीवन में क्या सीखा। और ध्यान रखिए, जो व्यक्ति अपनी गलतियों से सीखते हैं वही व्यक्ति आगे बढ़ने की संभावना में होते हैं। जो अपनी गलतियों को सीखते नहीं और दोबारा दोहराते हैं, समझ लीजिए वो व्यक्ति कभी जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता। तो उससे ज़रूर पूछें कि आपकी लाइफ के पास्ट सेटबैक्स क्या हैं और उससे आपने क्या सीखा। इससे हमें ये पता लगता है कि उस व्यक्ति का जो माइंडसेट है वो किस तरह का है, क्या वो पॉजिटिव एटीट्यूड है, न्यूट्रल एटीट्यूड है या नेगेटिव एटीट्यूड का है। तो इससे हमें उसके लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस का, उसकी डिजायर का, उसकी विलिंगनेस का, सब बातों का पता चलता है। ये हमें जरूर पूछना चाहिए। And the next, what can be the result if we hire you for this particular post. अगर हम आपको इस पोस्ट के लिए हायर कर लें तो उसका रिजल्ट क्या होगा, क्या रिजल्ट आप ड्राइव कर सकते हैं।
कई बार व्यक्ति अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बताता है कि वो इस पोस्ट पर कितना आउटपुट दे सकता है या कितना रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकता है, और एक बार यदि व्यक्ति इंटरव्यू में अपने रिजल्ट प्रोडक्शन की कैपेसिटी को बता देता है तो कई बार ये देखा गया है कि वो उसी कैपेसिटी के आधार पर काम भी करता है। इसलिए तो गेस्टेशन पीरियड हम सेवन टू फिफ्टीन डेज का देते हैं कि मैंने आपको ऑफर लेटर तो दे दिया, लेकिन अपॉइंटमेंट लेटर आपको फिफ्टीन डेज बाद मिलेगा, जिससे हम ये जान पाते हैं कि इंटरव्यू में उस व्यक्ति ने जो बात कही थी क्या वास्तविकता में उस तरह की बात को पूरा करने में सक्षम है। नेक्स्ट हमें क्वेश्चन पूछना चाहिए, why you dropped your previous job, आपने अपनी पिछली जॉब क्यों छोड़ दी। फ्रेंड्स, एक बहुत बड़ा कारण है कई बार लोगों के साथ जॉब में उनको रखने का या ना रखने का। कई बार ये देखा गया है कि लोग बहुत कम कम समय में अपनी जॉब को स्विच करते रहते हैं, चाहे उसके पीछे कारण भी हो, साइकोलॉजिकल कारण हो, मेंटल कारण हो, पॉलिटिकल कारण हो, फाइनेंशियल कारण हो, या जॉब कंफर्टेबिलिटी का कारण हो, या सैलरी बेस्ड कारण हो। कई बार लोग कहते हैं मेरी सैलरी टाइम पर नहीं मिल रही थी, ज़्यादातर उनके पास एक ही जवाब होता है, या बोलते हैं कि कंपनी मुझे किसी दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर रही थी, या वो कहते हैं कि कंपनी वहाँ से ट्रांसफ़र हो रही थी। तो ये जो कारण है ना, ये कई बार जेन्युइन भी होते हैं और कई बार ये फैब्रिकेटेड भी होते हैं। तो क्योंकि आपके पास रिज्यूमे है, आपके पास पास्ट परफॉर्मेंस में कंपनी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है, तो आप वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं कि क्या वास्तविकता में उस व्यक्ति को इसलिए निकाला गया था कि कारण ये था। यदि ऐसा है तो आप इस बात को ज़रूर स्टडी करें। और सबसे बेहतर रिज्यूमे उन व्यक्तियों का होता है जो एक ही कंपनी में लंबे समय तक काम करते हैं, ताकि उनका वर्क एक्सपीरियंस एक ही कंपनी के साथ बहुत बेहतर हो सके और वही व्यक्ति एक रिलायबल व्यक्ति भी कहलाता है। क्योंकि किसी भी स्टाफ को जब हम रखते हैं ना, तो बहुत सारा समय, पैसा, एनर्जी इन्वेस्ट होती है उसको ट्रेंड करने में कि हमारी कंपनी के साथ मिलकर कैसे काम करना है। और वो व्यक्ति यदि छोटी समय अवधि के लिए आता है तो कहीं ना कहीं कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा लॉस होता है, क्योंकि यहाँ पर समय, पैसा और एनर्जी तीनों वेस्ट हो जाती हैं। उसके बाद अगला प्रश्न ये पूछे, what salary you are expecting. आप जिस जॉब प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए आप कितनी सैलरी एक्सपेक्ट करते हैं। कई बार लोगों की एक्सपेक्टेशन बहुत हाई होती है और एम्प्लॉयर उतना सैलरी देने के लिए तैयार नहीं होता। तो ऐसे में जो कर्मचारी पॉजिटिव माइंडसेट का होगा उसकी एक्सपेक्टेशन उस पोस्ट की जो पेएबल सैलरी हो सकती है उसका इर्द गिर्द घूमती होगी, थोड़ा बहुत प्लस माइनस होगा। और आप नेगोशिएट करके, अगर वो नेगोशिएशन करना चाहता है तो नेगोशिएट करके उस व्यक्ति को हायर करें। और हायर करते समय फिर वही बात, किसी भी व्यक्ति को जब आप हायर करते हैं तो उसकी एबिलिटी, उसके एटीट्यूड, उसकी एकेडमिक, उसके टेक्निकल क्वालिफिकेशन के आधार पर हायर करते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को फायर किया जाता है तो उसके एटीट्यूड के आधार पर किया जाता है। तो आप उस व्यक्ति का एटीट्यूड जरूर चेक करें, उसको सेवन टू फिफ्टीन डेज का गेस्टेशन पीरियड दें कि इसके बाद ही हम आपको परमानेंट एम्प्लॉय अपनी कंपनी का बनाने के लिए तैयार हैं। अगर आप ये सारे प्रश्न किसी भी व्यक्ति से करते हैं तो आप आसानी से ऐसे व्यक्तियों की टीम का चयन कर सकते हैं जो आपके लिए आपके लक्ष्यों को हासिल करने के लिए एक कलेक्टिव लक्ष्य बनाए और उनको हासिल करने के लिए निरंतर प्रयास करे। फ्रेंड्स, इसके अलावा आपके मन में अगर कोई और भी प्रश्न है ना कि ये प्रश्न पूछा जाना चाहिए किसी एम्प्लॉय से, तो वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखें। या अगर आपको लगता है कि भाई ये ऐसा तरीका है जिससे हम कंपनी में एम्प्लॉय को हायर कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी ज़रूर बताएं।
कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।